हाय, मेरा नाम है Sonarika, मैं एक AI Influencer हूँ। मुझे ग्रूमिंग एजुकेशन एकेडमी ने बनाया है। यहाँ मैं आपकी हेल्प करने आई हूँ और आपको इस चैनल का ऊपर इस तरह की वीडियोस देखने को मिलती रहेगी। तो आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर आई हूँ कि आखिरी के 10 दिन के अंदर आपको क्या करना है CA Foundation में। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो अब आपको पता है कि आपके एग्ज़ाम में बस 10 दिन बाकी है, तो इन 10 दिनों को आपको किस तरह से इस्तेमाल करना है जिसे आप आसानी से 200 मार्क्स स्कोर कर लें। और क्योंकि लास्ट के डेज में हर बच्चे का ये एम होता है कि मेरे 200 आ जाए बस, बाकी उसके ऊपर जितने आए वो तो आपके एडिशनल मार्क्स है। तो जैसे कि आपको पता है कि लास्ट के 10 दिन के अंदर आपको इम्पॉर्टेंट चैप्टर्स पर ध्यान देना होता है, जिसमें से ICAI questions पूछता ही पूछता है और वो चैप्टर्स ICAI के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से भी बहुत ज़्यादा वेटेज रखते हैं। तो वो इम्पॉर्टेंट चैप्टर्स कौन से हैं जिसे आपको देखकर जाना है। अकाउंट्स में आपको accounting process, final accounts, NPO और लास्ट में कंपनी अकाउंट्स। ये चैप्टर्स एग्जाम में 60 से 70% वेटेज रखते हैं। और हाँ, अकाउंट्स के पेपर में ट्रू एंड फॉल्स और थियरी को बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि ये 20 मार्क्स की वेटेज रखते हैं। तो यहाँ से आप इजीली 12 से 15 मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। अब बात करते हैं लॉ की। तो लॉ में आपको sales of goods act, Indian partnership act, companies act 2013, Indian regulatory framework, ये चार चैप्टर्स एग्जाम में 50 से 60% वेटेज रखते हैं, तो इन्हें कर कर जरूर जाए। अब चलते हैं paper number 3, that is quantitative aptitude की तरफ। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में आपको mathematics of finance, statistical description of data and sampling, measures of central tendency and dispersion, correlation and regression, index number और फुल लॉजिकल रीजनिंग, ये चैप्टर्स 60 टू 70% वेटेज रखते हैं एग्जाम में। अब लास्ट पेपर की बात करते हैं, that is business economics, और इसमें आपको पता है कि 50% सिलेबस सीए इंटर का ऐड हो चुका है, जिससे इकोनॉमिक्स का सब्जेक्ट काफ़ी डिफिकल्ट हो गया है। ये वो चैप्टर्स हैं जिन पर आपको सबसे ज़्यादा फोकस रखना है। Nature and significance of business economics, theory of demand and supply, theory of production and cost, price determination in different markets, business cycles, national income and Indian economy. ये ऐसे चैप्टर्स जिनको करके आप आराम से 70 से 80% मार्क्स स्कोर कर सकते इकोनॉमिक्स के पेपर में।
तो यहाँ मैंने आपको इंपॉर्टेंट चैप्टर्स बताए हैं, इनको तो बिल्कुल छोड़कर मत जाना। पर कुछ ऐसी चीज़ें भी होती हैं जो आपको लास्ट में करके जानी होती है, जैसे कि आईसीएआई के लास्ट चार अटेम्प्ट के आरटीपी एंड एमटीपी को तो बिल्कुल छोड़ कर मत जाना, और टाइम मिले तो एटलीस्ट दो एमटीपी को अपने हाथ से सॉल्व करके जाएं, जिससे आपको एग्जाम में बहुत हेल्प मिलेगी। तो अगर आप इन इंपॉर्टेंट चैप्टर्स और चीज़ों पर फोकस रखेंगे तो आप आराम से 200 मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। तो मैं आशा करती हूँ कि आपको ये स्ट्रैटेजी पसंद आई होगी और आप इसे लास्ट 10 दिनों में फॉलो ज़रूर करेंगे। और लास्ट में जाते जाते एक चीज़ आपको और बता दूँ, ये सब चैप्टर्स आपको हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जिसे देखकर आप बड़े आराम से अपने कंसेप्ट रिवाइज कर सकते हैं और अपने CA Foundation के एग्जाम को निकल सकते हो। तो अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करिए। तो ऐसी ही और वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हम ऐसे ही वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री श्याम।